पहले एक बार समझ लो सारे के सारे स्टूडेंट, Get और मेक दो ऐसी causative verb हैं जिनका उपयोग स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा spoken english में करते हैं। And let me tell you, they are very much confused when they use make and get. Sometimes they start thinking whether they have to use make or they have to use get, which one is going to be right. तो आज एक छोटा सा अंतर समझो कि जब आप किसी व्यक्ति से कोई काम करवाते हो, मेक समवन स्पीक होता है, किसी से कुछ बुलवाना, make someone speak. Make someone write, किसी से लिखवाना, मेक समवन टीच, किसी से पढ़वाना, मेक समवन कुक फूड, किसी से खाना बनवाना। लेकिन Get जो होता है, Get समथिंग होता है, get something done. Get something done का मतलब समझते हो, कुछ काम करवाना। Get समथिंग रिपेयर्ड मतलब किसी चीज को रिपेयर्ड करवाना, और इसमें we three लगता है, याद रखना। जैसे देखो यहां स्पीक आया, राइट आया, टीच आया, कुक फूड आया, तो यहां देखो we three आ रहा है, डन, रिपेयर्ड, है ना। तो Get समथिंग डन मतलब कोई चीज, कोई काम को करवाना। Get समथिंग रिपेयर्ड मतलब किसी चीज को रिपेयर करवाना, मोबाइल, सेलफोन को, टीवी को, या जिसको भी रिपेयर करवाना, कार को। जैसे मैंने कहा मैं अपनी कार रिपेयर करवा रहा हूं, तो I am getting my car repaired. तुम्हें अपनी कार रिपेयर करवानी चाहिए, you should get your car repaired. तो Get समथिंग रिपेयर्ड मतलब कोई चीज को रिपेयर करवाना। ऐसे देखो, Get समथिंग spoken, कुछ बुलवाना। अब जो भी आप उससे बुलवाना चाहते हो, english बुलवाना चाहते हो, हिंदी बुलवाना चाहते हो, मराठी बुलवाना चाहते हो, सच बुलवाना चाहते हो, ठीक है ना, तो वहां पर she Get ट्रूथ spoken, वह सच बुलवाती है। She got truth spoken, उसने सच बुलवाया, ठीक है ना। She got truth spoken before the जज, उसने जज के सामने सच बुलवाया, है ना। तो इस तरीके से जो भी get something done, get something repaired, get something spoken, get something broken, किसी चीज को तोड़वा रहे हैं हम, तो उसके सेंस में ये यूज होगा Get समथिंग ब्रोकन। तो आप देख सकते हैं get something done, get something repaired, get something spoken, get something broken. ये आपकी चार से पांच ऐसी कुछ सिचुएशन है जिनका उपयोग आपको करना होता है। और अगर आप इसको समझ गए हो और नहीं समझे हो तो टेंशन मत लो, अभी जब मैं आगे पढ़ाऊंगा सब समझ में आ जाएगा। ये सिंपल टेंस है, इसमें आप जब किसी से कोई काम करवाते हो, मैं आपसे बुलवाता हूं या मैं आपको english बुलवाता हूं, I make you speak English. आप मुझसे खाना बनवाते हो, you make me cook food.
आप मुझसे घर साफ करवाते हो, you make me clean room या you make me clean your house. मैं आपसे sentences बुलवाता हूं, I make you speak sentences. मैंने आपसे sentences बुलवाए, I made you speak sentences. मैंने आपसे sentences बनवाए, I made you make sentences. दो बार मेड आएगा, एक बार तो मेड और दूसरी बार मेक। मैंने आपसे sentences बनवाए, I made you make sentences. मैं आपसे sentences बनवाऊंगा, I will make you make sentences. ठीक है, मैं आपसे चाय बनवाऊंगा, I will make you make tea. मैं आपसे खाना बनवाऊंगा, I will make you cook food. मैं आपसे sentences बुलवाऊंगा, I will make you speak sentences. This is the way to work. इसी तरीके से आप इसे अगर कॉन्टिन्यूस में बनाना चाहते हैं, कॉन्टिन्यूस में बना दें। कॉन्टिन्यूस में आपको is M R लिखना है, मेक के साथ I N G लगाना है तो वो मेकिंग हो जाएगा, और उसके बाद वही रूल, कौन सा, ऑब्जेक्टिव केस या पर्सन जो भी आप लगाना चाहें, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। मैं आपसे english बुलवा रहा हूं, I am making you speak English. मैं आपसे english बुलवा रहा था पास्ट में, I was making you speak English, I was making you speak English. और मैं आपसे english बुलवा रहा हूंगा, I will be making you speak English, I will be making you speak English. ठीक है, मैं आपसे english बुलवा रहा हूं, मैं आपसे english बुलवा रहा था और मैं आपसे english बुलवा रहा हूंगा। इसी तरीके से परफेक्ट में देखो, मैं आपसे english बुलवा चुका हूं, जो काम आप किसी से करवा चुके हो उसके लिए हैज have आएगा, उसके बाद में मेड आएगा, फिर ऑब्जेक्टिव केस या पर्सन आएगा, we one plus object. मैं आपसे sentences बुलवा चुका हूं, I have made you, I have made you speak sentences. मैं आपसे sentences बुलवा चुका था, I had made you speak sentences, और मैं आपसे sentences बुलवा चुका हूंगा, I will have made you speak sentences. तो आपको याद रखना है कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में यहां मेड लिखना है, लेकिन यहां we one आएगा, सब में देखो we one आएगा। गेटिंग? कोई सा भी टेंस हो, पास्ट में हैड मेड हो जाएगा, फ्यूचर में will have made हो जाएगा, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में हैज have been making हो जाएगा, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में हैड बीन मेकिंग हो जाएगा। तो ऐसे 12 टेंस में आप जो है इस मेक को यूज कर सकते हैं। अब आपको एक सेंटेंस को पूरे 12 में बोलना है। आपने एक सेंटेंस बनाया, वह हमसे काम करवाती है, क्या कहोगे? She makes us do work.
उसने हमसे काम करवाया, she made us do work. वो हमसे काम करवाएगी, she will make us do work. वो हमसे काम करवा रही है, she is making us do work. वो हमसे काम करवा रही थी, she was making us do work. वो हमसे काम करवा रही होगी, she will be making us do work. उसने हमसे काम करवाया है या करवा चुकी है, she has made us do work. तो इसी तरीके से पास्ट में हैड, फ्यूचर में will have, पूरे बारह टेंस में आप इसे बना सकते हैं, है ना। मैं आपसे english बुलवाता हूं, I make you speak English. मैंने आपसे english बुलवाई, I made you speak English. मैं आपसे english बुलवाऊंगा, I will make you speak English. मैं आपसे english बुलवा रहा हूं, I am making you speak English. मैं आपसे english बुलवा रहा था, I was making you speak English. मैं आपसे english बुलवा रहा हूंगा, I will be making you speak English. मैं आपसे english बुलवा चुका हूं, I have made you, come on एक बार बोलो, I have made you speak English. मैं आपसे english बुलवा चुका था, I had made you speak English. और मैं आपसे english बुलवा चुका हूंगा, I will have made you speak English. मैं आपसे दो दिन से english बुलवा रहा हूं, I have been making you speak English for two days. मैं आपसे दो दिन से english बुलवा रहा था, I had been making you speak English for two days. और मैं आपसे दो दिन से english बुलवा रहा हूंगा, I will have been making you speak English for two days. तो this is the way to work. ऐसे ही अगर आप जो है इसको मॉडल verbs के साथ यूज करना चाहते हैं, बिल्कुल कर लो। Make objective case V one plus object. मैं आपसे english बुलवा सकता हूं, I can make you speak English. मैं आपसे english बुलवा सकता था, I could make you speak English. मैं आपसे english बुलवा सकूंगा, I will be able to make you speak English. मुझे आपसे english बुलवानी चाहिए, I should make you speak English. आपको मुझसे english बुलवानी चाहिए, you should make me speak English. आपको मुझसे english अवश्य बुलवानी चाहिए, you must make me speak English. आपको मुझसे english बुलवानी चाहिए, you ought to make me speak English. आपको मुझसे english बुलवाना है, you have to make me speak English. आपको मुझसे english बुलवाना था, you had to make me speak English. आपको मुझसे english बुलवाना होगा, you will have to make me speak English. आप मुझसे english बुलवाया करते थे, you used to make me speak English. आपको मुझसे english बुलवाने की जरूरत है, you need to make me speak English. और आप में मुझसे english बुलवाने की हिम्मत है, you dare to make me speak English. So this is the way to work, right? जब तक आप इस वे में नहीं चीजों को समझोगे, you are not going to understand the concept. और अगर इस तरीके से आप इसको समझ जाते हैं, then things are very easy to understand. तो चीजों को समझना बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा। तो ये था आपका मेक। तो भैया उम्मीद करता हूं मेक आपको सबको समझ में आया होगा। अभी मैं मेक की एक एक्सरसाइज भी आपको दूंगा। Now let's talk about get. अब Get की बात करते हैं कि Get कैसे यूज होता है। Get समथिंग डन मतलब होता है किसी से कोई काम करवाना।
ठीक है, मैंने कहा अपना टीवी रिपेयर करवाओ, Get your TV repaired. क्या बोलेंगे english में? अपना टीवी रिपेयर करवाओ, Get your TV repaired. तो आपने कहा मैं पहले ही अपना टीवी रिपेयर करवा चुका हूं, तो I have already got my TV repaired. आप देख सकते हैं I have already got my TV repaired. In short, जब आप Get समथिंग डन मतलब कोई काम को करवाते हैं, किसी व्यक्ति से करवाते हैं, तो मेक समवन, देखो make someone speak and get something done. तो मेक समवन स्पीक, मेक के साथ आप देख सकते हैं वो आपकी फर्स्ट फॉर्म लग रही है, लेकिन Get के साथ आप देख सकते हैं वो आपकी third form. Get done, get repaired, get spoken, get broken. Get something broken मतलब किसी चीज को तुड़वाना। मैं ये दरवाजा तुड़वाऊंगा, I will get this door broken, I will get this door broken, क्योंकि ये दरवाजा सही जगह नहीं है, because this door is not on the right place. I will get this, uh, I will, uh, get this door broken, I will get this door broken, you know. So इस तरीके से आपका सेंटेंस है। अब Get को जब आप यूज करेंगे प्रैक्टिकली तो देखो ये सिंपल टेंस, सिंपल टेंस में ये आपने जहां पर मेक और मेक्स लिखते हैं वहां Get और गेट्स लिखेंगे। यहां पर आपका जो ऑब्जेक्ट है वो आएगा और फिर आपका we three आएगा। पास्ट में गॉट प्लस जो ऑब्जेक्ट है वो, उसके बाद we three. Future में will plus get plus object plus V three. ऐसे कॉन्टिन्यूस टेंस में बनाना चाहे बिल्कुल बना दो। Subject plus is am are plus get में आईएनजी लगेगा, क्या हो जाएगा getting plus object plus V three, है ना। इसी तरीके से पास्ट में आप क्या लगा दोगे, was were plus getting plus object plus V three. Future में क्या लगा दोगे, will be plus getting plus object plus V three. चलो बनाओ, मैं कार रिपेयर करवाता हूं, I get car repaired. मैं अपनी कार रिपेयर करवाता हूं, क्या कहोगे, I get my car repaired. ठीक है, मैंने अपनी कार रिपेयर करवाई, I got my car repaired. मैं अपनी कार रिपेयर करवाऊंगा, I will get my car repaired. मैं अपनी कार रिपेयर करवा रहा हूं, I am getting my car repaired. मैं अपनी कार रिपेयर करवा रहा था, I was getting my car repaired. मैं अपनी कार रिपेयर करवा रहा हूं, I will be getting my car repaired. मैं अपनी कार रिपेयर करवा चुका हूं, I have got my car repaired. मैं अपनी कार रिपेयर करवा चुका था, I had got my car repaired. मैं अपनी कार रिपेयर करवा चुका हूं, I will have got my car repaired. मैं दो दिन से अपनी कार रिपेयर करवा रहा हूं, I have been getting my car repaired for two days. एक बार फिर से बोलो, I have been getting my car repaired for two days. मैं दो दिन से अपनी कार रिपेयर करवा रहा था, I had been getting my car repaired for two days. और मैं दो दिन से अपनी कार रिपेयर करवा रहा हूं, I will have been getting my car repaired for two days, है ना। So this is the way to work. जब आप इस तरीके से चीजों को समझोगे ना, then it is going to be very easy. तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा आसान हो जाएगी, बहुत ज्यादा ईजी हो जाएगी। लेकिन कब? जब आप इस तरीके से समझोगे तब। चलो आइए हम लोग इसकी बैक टू बैक practice करते हैं। तो एक बार फिर से हम लोग जो है मेक और Get के बीच में अंतर को समझते हैं। मैंने कहा मैं तुमसे english बुलवाता हूं, I make you speak English. लेकिन जब मैं बोलूंगा मैं english बुलवाता हूं, तुमसे नहीं बोला मैंने, मैं english बुलवाता हूं, तो आप Get लगा सकते हैं। I get English spoken, I get English spoken. मैं तुमसे english बुलवाता हूं तो I make you speak English. मैं रवि से english बुलवाता हूं, I make Ravi speak English. मैं निशा से english बुलवाता हूं, I make Nisha speak English. मैं अपने स्टूडेंट से english बुलवाता हूं, I make my students speak English. ठीक है, और मैं english बुलवाता हूं, सिर्फ इतना ही है, स्टूडेंट से वैसा कुछ दिया नहीं है, तो उसको Get में बना दो, I get English spoken. In short Get में वो सेंटेंस ले लो आप जिसमें पर्सन नहीं दिया हो, जिससे आप काम करवाते हो, काम दिया हो सिर्फ। I get English spoken, I get cellphone repaired, मैं सेलफोन रिपेयर करवाता हूं तो I get cellphone repaired, है ना। इस तरीके से आपको इसको समझना होगा, है ना। तो ये था आपके causative verb Get और मेक स्पेशली, जो उम्मीद करता हूं कि आपके दिमाग में गए होंगे। मैं आपसे english पढ़वाता हूं, I make you teach English, I make you teach English. मैंने आपसे english पढ़वाई, I made you teach English. मैं आपसे english पढ़वाऊंगा, I will make you teach English. मैं आपसे english पढ़वा रहा हूं, I am making you teach English, I am making you teach English. मैं आपसे english पढ़वा रहा था, I was making you teach English. मैं आपसे english पढ़वा रहा हूं, I will be making you teach English. मैं आपसे english पढ़वा चुका हूं, I have made you teach English. मैं आपसे english पढ़वा चुका था, I had made you teach English. मैं आपसे english पढ़वा चुका हूं, I will have made you teach English. So this is the way to work. जब आप इस तरीके से बनाओगे, जब आप इस तरीके से चीजों को बोलोगे, then things will be easy to understand.